बिसमिल्लास फॉम्लालो ररहीम, आज हमारा फिजिक्स का नाइंढ का लेक्चे निम्बर फॉर है, और लेक्चे नुबर फॉर में जो आज का टोपिक हमारे पास है, वो है इस्टनस and इस्प्लेशमेंट, इन दोने कि दिफॉर्स पूछा जाता है, जिसने लेक्चर नुबर है यहां हम बैठे हुए हैं तुमाम स्टुवेंट से और मैं उसी तरह जिसे वहाँ पर इसे लेक्षिन number three में कि मैं उर्दू बजार जाना चाहता हूँ या किसी और जगा जाना चाहता हूँ या किसी और बजार में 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 जाना चाहता हूँ या किसी और ब तर फिर औरोड पर जा उर्दु बजा सकते हैं, तो अपनी मनजर पहुँचनी के लिए सुर्फ एक रास्ता नहीं होगा आप जोगी घर से भाई निकलते हैं हो सकता है आप राइट साइड पर मूव कर जाएं हो सकता है आप लेफट साइड पर मूव कर जाएं या आगे को मेर रोड आ रहा है उसमें भी क्या आप चीपास के आज़ब ब्रांचिज गरभा बन जाती है रोड direction से move करते हुए अपनी मंदिल पर पहुंच सकते हैं तो ये मेरे पाथ नमबर टू है ये मेरे पाथ पाथ नमबर क्या है थ्री है अब ये सब के सब रास्ते हैं अपनी मंदिल पर पहुंचने के लिए हो सकता है अगर मैं long path use करूं तो ज्यादा फासला मिझे ताय करना पड़ कर अब ये तमाब हो सकते हैं साइकल पर जा रहा हूं मोड साइकल पर जा रहा हूं गाड़ी पर जा रहा हूं तो डिफरेंट डिरेक्शन से मैं होता हुआ अपनी मंदिल पहुंच सकता हूं उर्दू बदार जा सकता हूं या उनिवर्स्टी जो भी position मानी जाए final position वहां ज क्या करूंगा a simple state path को चूज करूंगा और उस रास्ते से मैं अपनी मंदिल पर पॉंच सकता हूं किसी अगर helicopter का use कर रहा हूं मैं यह हवाई जहास का move कर रहा हूं तो फिर मैं गलियों से या सड़क से होता हूँआ नहीं जाओंगा बलकि किदर जाओंगा state move करूंगा अब मेरे पास क्या है distance है हो सकता है path 1 में मैंने 5 km distance travel किया हूं path 2 के अंदर maybe मैंने 4 km distance travel किया हूं 3 के अंदर maybe मैंने 2.5 km distance tire किया हूं लेकि जो सब से shorter distance आता है वो मेरे पास first किया कितना है 2 km between a and b अब यह है तुमाम distance length of the path between two points is called distance लेकिन जो shortest distance होगा shortest distance between these two points is called displacement shorter distance is called displacement and length of the path between two points is called distance तो हमारे पास जो सब्सक्राइगा definition आएगी इन में definition में difference पूछा जाता है जिसा है यहाँ पर comparison लिखना है distance का लिखा गया और displacement का लिखा गया है पहले number पर simple इसकी क्या आजेगे definitions distance की पिंक कलर में वहाँ page को पर लिखी भी है आप वहाँ से note भी कर सकते हैं कि यह जो बाकि जितने भी length of path है आगर आप बाइक पे जा रहे हैं गाड़ी पे जा रहे हैं तो जितना speedometer आपको बता रहा होता है कि इतना आपने distance travel कर लिया है जितना शोग कर रहा है कि पांच किलो किलो मीटर दस किलो मीटर यह क्या चीदा उसका मैंगनी चूट है तो मैंगनी चूट है एरिस्पेक्टिव डिरेक्शन आप किसी सिंद में भी जा सकते हैं तो यह distance कलाता है तो पहले नंबर पर इनकी क्या लिखी जानी है डैफी नेशन दोनों की दूसरे नंबर पर क्यों कि पॉइंट जिसमें लिखा जाएगा कि distance is the scalar quantity whereas अगर displacement की बात करों कि मैं A से B की तरफ जाना चाहता हूं तो मिझे specific direction में मूव करना पड़ेगा direction भी है साथ उसका 2 km उसका magnitude भी है तो जब magnitude और direction जिब दोनों चीज़े इन्वाल हो जाती है तो वो क्या बन जाता है हमारे पास vector quantity बन जाता है तो shorter distance between two points is called displacement and pink कल में definition भी लिखे पेज के पर वो ही आप फालू भी कर सकते हैं and displacement is the vector quantity तो displacement होगी वो vector quantity होगी क्यों क्यों कि इसमें magnitude भी है as well as direction भी क्या है इसके अंदर मुझूद है book के अंदर आप फालू करेंगे book के अंदर simple एक zigzag road सा दिखाये गया कि मैं अगर a point पर हूँ और ये मेरे पास क्या b point है अगर मैं इस path इस road के उपर साथ-साथ move करता जाऊं तो this is called a distance ये मेरे पास क्या कलाता है distance कलाता है distance को usually s से रिपिजेंट किया जाता है तो ये बेशे का तीसरा point भी इसके बनाया जाया सकता है कि distance is represented by a simple s, normal s letter whereas the shorter distance between these two points is a straight line और straight line को मैं किसे displacement किसे रिपिजेंट किया जाएगा bold d vector quantity को usually bold letter से रिपिजेंट किया जाता है तो यहाँ displacement को हम किस से रिपिजेंट करेंगे bold d से रिपिजेंट करेंगे तो तीन ती differences में लिखे जाएगे पहले नमबर पर दोनों के definition लिखी जाएगी दूसरी नमबर पर क्या लिखा जाएगा state is a scalar quantity distance is a scalar quantity whereas displacement is a vector quantity third point आप इसमें लिख सकते हैं ति हमारे पास जो distance है इसको s से रिपिजेंट किया जाता है जबके displacement को किस से रिपिजेंट किया जाता है mold d से रिपिजेंट किया जाता है इसे बाद general knowledge के लिए चंद चीजेंगे जो आपने याद करनी होगी ताकि अगला जो topic जो उनसा होगा उसमें थोड़ा बहुत हमारे पास वो क्या करें help करें और उसमें क्या चीज़ है कि अगर मेरे पास एक rectangle है if I have a rectangle rectangle में अगर मैं दो sides लेता हूँ एक मैं इसकी side ले लेता हूँ this one ये मेरे पास अगर मैं तीन किलो मीटर है और ये जो side आगी है मेरे पास कितने किलो मीटर है 4 किलो मीटर है मैं A point से start लेता हूँ और मैंने किस point पर जाना है B point पर जाना है और roads कुछ इस तरह है तो अगर मैं गाड़ी travel करूँ गाड़ी पर जा रहा हूँ तो मैं पहले करें तीन किलो मीटर right side है move किया और जिए फोर किलो मीटर मैं किदे जा रहा हूँ अब की तरफ जा रहा हूँ तो में total distance कितना travel किया तो टोटे distance होगा वो मेरे पास कितना होगा 3 किलो मीटर प्लस 4 किलो मीटर तो ये बन जाता है 7 किलो मीटर This is my distance But the displacement कितना होगा अब displacement किसी कहते है तो shorter distance between A and B अब shorter distance क्या होगा direct अगर मैं A से B की तरफ जाओ तो अगर आप इसे observe करें तो एक right angle triangle type बन रही है अब right angle triangle में हमारे पास ये जो side होती है 8 में आपने math में पढ़ा होगा this is called hypotenuse और hypotenuse का formula यहाँ पर लगाते हैं pathological theorem तो आपके पार यह कितना आएगा 5 km आता है solve करने के बाद pathological theorem hypotenuse scale is equal to base scale plus perpendicular scale तो यहाँ पर यह जो 7 km है ना 3 km प्लस 4 km यह बन जाता है इसका distance whereas the shorter distance यह जो 5 km होगा यह मेरे पास क्या कलाएगा इसका displacement तो किसी किसम की डाइग्राम दी जा सकती है अगर मेरे पास right angle ट्राइंगल आगे यह रेक्टेंगल शेप आगी है तो यह जो diagonal जोंसा होगा यह शोटर डिस्टंस को represent करेगा मतलब displacement को represent करेगा इसी तरह अगर मेरे पास कोई circle है एक दो हमारे पर numerical आएंगे लेकि उसमें थोड़ा बहुत मैश में यहां बियान कर रहा हूँ ताकर आगे जाके मरे रहे असानी हो क्या अगर मेरे पास एक semi circle है circle है यह मेरे पास a point है जहां समी ने start लिया और जहां पर b point है इसके half circle यह semi circle बाद करो half circle अब half circle में यह जो boundary of circle होती है यह आपने 8 में भी 7 में पढ़ा होगा it is called circumference अब यह मेरे पास पूरा circle नहीं है बलके half circle है अब half circle में यह जो मेरे पास distance है कोई body है इस डाइरे के अंदर move कर रहा है तो वो जो distance travel करेगा वो केतना करेगा इसका circumference के मताबिक और circumference में फार्मूला होता है two pi r where r is called its radius अब यह होता है two pi r पूरे circle का complete circle का circumference यहाँ मेरे पास half circle है तो इसलिए मैं इसके क्या करूँगा two पर divide कर दूँगा तो यह जो distance मेरे पास साएगा अगर मैं दाइरे के अंदर move कर रहा हूँ तो यह जो distance मेरे पास बनना है वो कितना बनना है pi r where r is the radius और अगर shorter distance की बाश करूँ तो shorter distance में क्या मैं curve path में जाऊंगा यह straight path में move करूँगा मैं straight path में move करूँगा a से b की तरफ और circle में आपको पता हो कैसी line जो से straight आधे circle को divide कर रही हो circle को 2 part में divide कर रही हो वो बन जाता है इसका diameter और diameter का formula क्या होता है मेरे पास 2 r तो यह जो diameter होगा एक से रपीजन किया जाता है दूसरों को डी सेसे किया जाता है यह आप लोगी से बेश्चाइन करना बीजा सकते शरक्ल की डाय dolra मना जाう सकते रेक्टेन 화ट का बाइन जा सकते आ दूसर निकलाएगा और जो कर पास में हम बात करेंगे वो डिस्टन्स होगा होप अंडरस्टेंड